हाव रफीक्स सैमसंग M30 इंकामिंग कॉल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वाग रब सभी का तिकराच योटीब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर इंकामिंग कॉल प्रॉब्लम स्वाव के से कर सकते हैं इंकामिंग कॉल के रिलेटेद दोस्तों यहाँ पर जितने भी सॉल्यूशन से मैं आपको इस वीडियो पर देने वाला ہू झी जैसे कि incoming call problem आपका जरूर फिक्स हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप online पेसा कामाना चाते हैं तो video description पर link मिल जाएगा चले दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पर आपको करना क्या है अगर आपको incoming call में किसी भी तरह का problem आते है तो पहले दोस्तो आपको check करना होगा कि आपके mobile पे incoming recharge है या नहीं है तो सबसे man और जरूरी बात अगर है तो ठीक है अगर नहीं है तो recharge कर लिजे उसके बाद आए आपने mobile के phone call setting पर ठीक है तो यहाँ पे आपको क्या करना है block number पे जाना है और check करना है आपके block unknown private number on है या off है तो इसको आप off करके रख दीजी ठीक है ताकि आपको कोई भी problem ना हो आपका wifi calling burn होना चाहिए अगर wifi calling on है तो wifi calling burn कर दीजे क्योंकि wifi connect रहेगा और अगर कोई call करते तो कई बार दोस्तों यहाँ पे क्या होते call लग नहीं पाते ठीक है तो आपको यह चीज़ ध्यान पे रखना है and then दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है supplementary services में आपको चेक करना होगा call forwarding as well as call bearing ठीक है call forwarding को चेक करें अगर on है तो off कर दीजे अगर आपको call forwarding burn करना नहीं आते मैंने इसके related पूरा वीडियो बना रखे आप उसको जाके चेक कर सकते call bearing जहाँ पे call bearing enable है तो उसको दोस्तों burn करना होगा ठीक है मान लिजी incoming call पे आपका यह लगा हुआ है ठीक है यह burn यह on क्या हुआ है तो आपको यह burn करना होगा ठीक है उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखे solve हो जाएगा problem तो पहले चीज़ आपको यह सारे basic knowledge रखना बहुत ज़रूरी है सारे सबस्तों आप क्या कर सकते डिवाइस को restart कर सकते सिम कार्ट को इजे करके insert कर सकते जैसे कि सिम कार्ट को मोबाइल से बाहर पर निकल कि उसको दुबारा से अंदर पर देना है ठीक है तो आप यह सारे solution कर सकते यह आप एंदेन दोस्तों यहाँ पर अगर आपको नेट्रोक के related कोई भी इश्यू है तो जाए दोस्तों आपने mobile के setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है simply scroll down करना है general management पर जाना है reset option select करना है और उसके बाद reset network setting पर click करते हुए mobile setting को reset कर देना है और mobile pattern या फिर password भरके उसको reset करना है उसके बाद दोस्तों जाए connection पर connection पर जाके आपको mobile network select करना है network mode पर जाके network को switch करना है network दोस्तों चेक करें 4G, 3G, 2G जो भी आपकी area में चल रहा है वो use करें अगर आपको confusion हो रहा है तो network operators पर जाए यह select network automatically का option on है तो इसको बन कर दीजिए manual network दिखाई देगा जो भी network available है आप उसको connect करके use कर सकती है ठीक है तो यह सारे solution करने के वार आपका problem solve हो जाएगा और दोस्तों mobile software अगर आपका update नहीं है तो mobile software update करके आप चेक कीजिए आपका complete problem fix हो जाएगा by any chance अगर आपको incoming call के related कोई भी problem आते हैं तो आप directly customer service को call करके पूछ लेना ठीक है मैं आपको यह suggest करूंगा अगर आपका atl sim से दोस्तों आप call नहीं कर पा रहे तो दूसरे atl sim से call लागा के देखिए अगर आपके geo sim से नहीं रहे तो दूसरे से करके देख सकते ठीक है तो इस तरह के से आप यह भी कर सकते हैं तो बस दूस्तों incoming call के related जितने भी मैंने solution था वो दे लिया आपका problem इसी तरह के से fixed होगा उमीड करते वीडियो आपको पसने होगा thanks for watching